बागपत में पुलिस का अमानविय चेहरा सामने आया जहां कोतवाली खेकड़ा में तैनात इंस्पेक्टर ने एक युवक को थर्ड डिगरी टॉर्चर किया बताय जा रहा है कि इंस्पेक्टर राजकुमार शर्मा पीडित युवक से किसी मामले को लेकर पूछताज कर रहे थे इसी दौरान इंस्पेक्टर सहब ने युवक को थाने में ही फट्टे से पीटना शुरू कर दिया इंस्पेक्टर के आगे युवक बेबस नज़र आया और उसने पिटाई नहीं करने की गोहार लखाई लेकिन इंस्पेक्टर राजकुमार शर्मा कहां रुकने वाले थे वो तो बिना कुछ सोचे समझे युवक को फट्टे से पीटते रहे हालकि थाने में ही मौजूद किसी दूसरे शख्स ने भेटना का वीडियो बना कर वाइरल कर दिया वहीं वीडियो सोचल मेडिया पर वाइरल होने के बाद पुलिस विभाग में हडकंप मच गया मामले में ADG मेरिट जोन ने बागपत के S.P. को जांच काधेश दिया उन्होंने कहा कि दोशी इंस्पेक्टर के खिलाफ कारवाई की जाएगी फिलाल मामले में इंस्पेक्टर राजकुमार्ट शर्मा ने पूरी तरहा चुप्पी साथ रखी है लेकिन वीडियो सामने आने के बाद एक बार फिर यूपी की कार्रेपरणाली पर कई सवाल उठ रही है बागपत से विबेक कौशिक की रिपोर्ट